Hello viewers आज हम देखेंगे my first book of birds ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं टक टक गूस टर्की तर्की हन परोड पिकट ओल ओल ग्राव पिकट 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 पिकह पिकट wood picker kingfisher ostrich crane robin robin hummingbird hummingbird token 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 horn bee eagle eagle vulture vulture this is my first book of birds this is my first book of birds that is the first book of birds and food wood wood hunting तर्की तर्की तो इसको के लिए मुर्ग कहते हैं और गरगर कहते हैं और इसमें हिंदी उर्थ में तर्की ही कहते हैं और हें यह यह नि मुर्गी परोट तो तर्की है और हिंदी आजने से पुपट भी करते हैं तो तो तर्की ज़िए मुर्ग पीकोग ही यह नि मौर्ग ही दियुदु में से नाम मौर ही है Old, Old means Ullu, O-W-L Old means Ullu, Crown, C-R-O-W-C-R-O-W, Crown means Gawah, Sparrow, Sparrow means Chirya, और हिंदी में इसे Gawriya भी कहते हैं, तो Sparrow, Sparrow, S-P-A-W-R-O-W, यानि Sparrow, और यहां Pigeon, Pigeon यानि कबुतर, हिंदी उत्र में से कल कबुतर ही कहते हैं, यह साइचे, P-I-G-E-O-N, Pigeon, यानि कबुतर, Swan, S-W-A-N, Swan, Swan यानि, Swan यानि, Huns, और Penguin, Penguin को Penguin ही कहते हैं, Penguin के बारे में एक यह भी है कि परवास महरूम परिंदा, और यह गर्ष में रहता है, इसे हिंदी उडो में नाम Penguin ही है, इंग्लिश में भी Penguin कहते हैं, Wood Picker, Wood Picker यानि, Hudhut, एक बंदे का नाम, उसे कट खोडवा भी कहते हैं, हिंदी में, उसे कट खोडवा कहते हैं, और उसे घुदूत कहते हैं, यह वुट पिकर, W-O-O-D-E-E-C-K-E-R, Wood Picker, Kingfisher, N-K-I-N-G-F-I-S-H-E-R, Kingfisher, Kingfisher को राम चड़िया भी कहते हैं, और निल कंट भी कहते हैं, उसे, उर्दू में इसे ड्राम चड़िया कहते हैं, और हिंदी में इसे निल कंट कहते हैं, इसे, Kingfisher, Okay, Now, Ostrich, Ostrich को शितर मुर्व कहते हैं, हिंदी उर्दू, दोनों जगाह पे इसे, शितर मुर्वी कहते हैं, और यह रहा, क्रेन, C-R-A-N-E, क्रेन, यानि सारस, इसे सारस कहते हैं, इसके लंबी चुन को थी है, लंबे टांगो वाला भी कहते हैं, सारस, क्रेन, रॉबिन, रॉबिन एक लाल चिडिया, एक चिडिया जिसका सीना सुर्फ होता है, तो इसे रॉबिन कहते हैं, यह रॉबिन के नाम से मशूर है, क्योंकि इसका सीना सुर्फ होता है, यानि लाल होता है, रॉबिन, तो हमिंग वर्ड हमिंग वर्ड ये एक जो है शक्रफोरा कहते है उरियन ही में इसे मर्मर कहते हैं जाने कि गभी छोटाब बनानी के आवाज आती है यह एक खिसम का अमरेकी छोटा परिंदाय हमिंगबर्ड और ये है टोकें टोंगें परिंदी में हिंदी में टुकां कहते हैं लेगिन इसकी पहचान जो एक लंबी चोंच वाला परिंदाय परिंदाय यानि टुकेंद रॉटबिल इसे उर्दू हिंदी में निशाफ एक यहाग अब ऐगल को पैस कहते हैं कई या इसे हिंदी में दो हिंदी में इसे चीन कहते हैं और गिद भी कहते हैं गरूर भी कहते हैं वाल्च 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 यानि करगस यानि गिद्र और गड़ा भी कहते हैं इसे और हिंदी में जो से हरिंदा कहते हैं इसे हरिंदा कहते हैं और गिद कहते हैं और उर्दू में इसे करगस, और गदा कहते हैं, और गधा कहते हैं, तो यह थी इंग्लीश नामों के साथ बड्स तो परिंदे जिन हें हिंदी और इंग्लीश में क्या-क्या नाम दिए हुptions हैं तो एक बाद फिर से पैरोट पैरोट पीकॉक पीकॉक ओल यानि उल्लू ग्राव कव्वा पैरो यानि चिडिया पीजियन यानि कबुतर स्वन हन पैंगा पैंगी पैंगा पैंगी पैंगी पुद्पिकल यानी हुद्धूत, किंग फिशर यानी राम चिडिया, ऑस्ट्रिच, शितरमुर, क्रेन, सारस, रोबिन, एक चिडिया जिसका सेना सुर्फ होता है या लाल चिडिया, हमिंगगट को मरमर केते हैं शेकर खोरा केते हैं तोकेन यानि टुकान इगल यानि चील यानि अखाब बास गरूर और वॉल्चर हरिन्दा, करगस, गिद्ध, गद्ध, और हरिन्दा this is my first book of birds okay thanks for watching thanks for watching like and share and subscribe my channel thank you bye bye